अभी हम लोग थोड़ा सा audit subject के बारे में जानते हैं इब इदर देखो ठीक है इस इस और सॉड़िट इस फॉर टू कैटेगरीज ऑफ स्टूडेंट्स सी ए एंड सी एम में सी एवालों के 100 मांक्स होता है सी एम में वालों के 50 मांक्स होता है पर मोर लेस्ट अपरंपरा रही है कि वो लोग अपने content को मांक्स कम देते हैं पर बाकी अंदर subject के सारा सामान डाल देते हैं ठीक है तो मांक्स में फरक हो सकता है content में फरक उत्ता ज़्यादा नहीं है तो वो common classes चलेंगे अपनी ठीक है 27 standards on auditing और येलो बुक में cover होता है फाइव चैप्टर्स टोटल देरा थर्टीन चैप्टर्स बट देर इस अ बिग डिफरेंस वो बिग डिफरेंस क्या है कि येलो बुक के जो चैप्टर्स होते हैं देर लॉंग ठीक है और रेड़ बुक के chapters short होते हैं तो तुम लोग पाऊँ होगे कि रेड़ बुक में जब कोई chapter चालू होता है तो वो दो class एक class तीन class ऐसे average में दो class के अंदर almost हो जाता है पर येलो बुक के जो chapters है वो एक एक chapter 5 class 6 class ऐसा करके जाता है ठीक है तो येलो बुक के chapters long है ज strong करना मतलब if you are targeting for like 70 plus तो तुमको इसको बहुत strong करके चलना पड़ेगा yellow book को ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है if you are targeting for 70 plus in audit एकदम तगड़ा प्रिप्रेशन आची ये लो बुक का ठीक है अच्छा red book के अंदर 27 standards है total हमारे ये लिखना हो रहा है सबका ठीक है तुम लोग जो भी मैं syllabus का discussion कर रहा हो ना please write down करते जाना ये तुमको ना copy notes ही बात में बचाएगा मैं बता रहा हूं बहुत सारे students होते हैं वह 5-6 मेना बाद जब खतम हो जाता है बैच और घर पर पढ़ते हैं तो बोलते हैं कि भी आप पढ़े तो सब थे अभी जब देखते हैं तो हर भी बचाएगा you come to my copy you start reading तुम्हें इतम रिदम में आ जाओ के सब्जेट करें ठीक है मैंने बुक के अंदर दो तीन स्पेशल चीज भी डाला है जो तुमको हमेशा help करेगा whenever you are out of touch with the subject you can always come back to the book book मैं मैंने एक रिफ्रेशर बोलके डाला है टॉपिक जो आज में पढ़ाने जा रहा हूं audit refresher उसको जैसी पढ़ोगे पूरा audit एकदम ब्रेन में चला जागा वापस है ठीक है अभी इधर ध्यान देना यह होगा है सबको सुनो chartered accountant institute ने टोटल 46 ऐसे बनाया है 46 standards we should say standards ठीक है 46 standards बनाया है उपर वाले क्लास में सब हैं इंटर में कम हैं इंटर में अपने syllabus में कितना है खाली 27 standards इंटर में अपना syllabus में कितना है 27 standards दोस 27 standards are covered in the book okay सारा मेरे दोनों books के अंदर covered है इसके अलावा अगर तुमको 27 standards का एक short summary book चाहिए तो मेरे website पे डाला हुआ है ठीक है वह मैं जल्दी से refer नहीं करता विकॉज में short पढ़ने पढ़ने में बिलीव नहीं रखता मैं आएगा एक्जाम में तो पूरा डीटेल में आएगा आएगा यह नौट गूंट वास्क्यू समरी अरुगें मैं पॉइंट विल्दे आस्क्यू समरी अग्जाएगा उसका नाह में standards compact book वो 40 पेज के आसपास कुछ होगा ठीक है यह तुम website से डाउनलोड कर सकते हैं इस बाकि हम तो अपने दोनों book के अंदर जो standards डाला हुए उसी से पढ़ाएगा और detail में बढ़ाएगा पुरा ठीक है मैं short में पढ़ाने वाला हूँ भी नहीं कि एक लिए रहे हैं कि कॉपी नोट्स आप अल्रीडी टोल यू कि कॉपी नोट्स तुमको बहुत अच्छे से मेंटेन करना है यू क्यारी स्टेशनरी विथ यू ठीक है डिफ्रेंट कलर के पैंज हाइलाइटर्स आप क्यारी करो अपने साथ पोस्टेट स्टिकी नोट्स क्योंकि कॉपी नोट्स जितना सुन्दर बन जाएगा तुमारे हाथ का खुद का लिखा हुआ वह तुमको रिवाइस करें मदद करेगा आम टेलिंग यू खुद का कि यह एंसरें को ऐसे लिखना है वर डे डॉंट लो हाव टू प्रेजंट इन एक्जाम क्योंकि वह कभी लिखा नहीं खली बस रिड मारते गया रीड मारते गया तो उससे लिखना नहीं आता तो क्लास्रूम में कम से कम थवा तो थो राइट इंग क्रेंट हो जाए घर में के यह कोर्स ब्रेकप के बारे में तो मैंने बता दिया तुमको अब मैं बुक के अंदर एंटर करने जा रहा हूं ठीक है देरा टू बुक्स वन इस यलो बुक यलो बुक संडे होता है अंद अधर इस दिस वन रेड़ बुक तो अभी तुम लोग सब रेड़ बुक की लाए हो ठीक है रेड़ बुक से ही स्टार्ट करेंगे अपने सब से पहले आप लोग कंटेंट्स पर आ जाओ कि यह देखो यह पेज होना चाहिए मिला के कंटेंट्स ठीक है कंटेंट्स पर आप देखो तो जड़ा देर एड़ चैप्टर्स और एड़ चैप्टर्स के लास्ट में आपको क्या दिखा है लिखा हुआ स्टैंडर्स ऑन अडिटिंग हाँ मेनी ट्वेडिसेवें ट्वेडिसेवें स्टैंडर्स ठीक है अच्छा यह एड़ चैप्टर्स जो है ना इनका नाम बहुत लंबा है तो मिडल में देखो एक लिखा हुआ है फूल चैप्टर नेम तो अपने कहना बातचीत परपस के ल तूमें है ठीक है अब अगले पेश पेश्टन करो एक पेश्टन करो हां अब देखो तुम्हारे को यह मिलना चाहिए था इस ए मिला क्या इसका मतलब है स्टैंडर्स का कॉंटेंट्स की वाट अग्दम लाइंस है ठीक है यह देखो अच्छा जो स्टैंडर्स ऐसे ग्रेशेड में डाले वें देखर ग्रेशेड में यह वाला मिरे हाथों के ठीक सामने देखो तुम लिखा हुआ ऐसे 260 उतर लास्ट में लिखा होगा excluded मतलब से हटा दिया है तो जो जो वाइट कलर में है ना काली बस वही तुमारे सिलबस में जो ग्रे में है ड़ाज बीन एक्स्क्लूडेट तो देरा टोटल आउफ एस यू के ट्वेंटी सेवन स्टैंडर्स अच्छा इट्वेंटी सेवन स्टैंडर्स कैसे क पढ़ेंगे उसी के अंदर 13 स्टैंडर्स अपने को मिलेगा और वहीं पर संक्संग कवर हो जाएगा फॉर स्टैंडर्स है जो येलो बुक में कवर होगा येलो बुक के अंदर एक चैप्टर आता है और डिट रिपॉर्ट चैप्टर नमबर 10 तो उसमें कवर हो जाएगा लोगे बिल्कुल भी बहुत तरे स्टैंडर्स से घवराते हैं तो घवराना ही नहीं पड़ेगा तो चैप्टर के अंदर ही कवर हो जाएगा बचा कितना लास्ट में टैन्ट वह 10 स्टैंडर्स का अलग से सेपरेट क्लास होगा जब अपना बैच एंड होगा ठेक है जब बैच एंड होगा ना उस ताइम पर वो टेन स्टैंडर्स पुरा अलग सेंडर्स की क्लास कंड़करेंगे तो यह डन है स्टैंडर्स का आइडिया हो गया ठेक है अब मैट के अंदर कि यह स्टैंडर्स वाले कंटेंट को टर्न करो देखो तुमको ऐसा कुछ मिलना चाहिए कि मिला क्या हाँ यह जो है ना यह इसका नाम देखो उपर एकदम क्या लिखा अपना ओडेट रिफ्रेशर ना इससे आज अपनी क्लास स्टार्ट होगी यह तीन पेज्च का है तुम पलटो देखो तीन पेज्च का होगा है टोटल है यह और डिट रिफ्रेशर यह टोटल ठी पेज़का है मिले बात को सुनो यह और इसकां मकसद क्या था जैसा कि मैं ने बोला बहुत सारे स्टूनें्स होते हैं ऐसा जो नया content सुनते हैं ना तो पुराना हम लोग थोड़ा सा भूल जाता है इसा होता ही है कुछ नहीं कर सकते हैं यह problem सिर्फ audit के साथ नहीं है यह problem group 2 में और एक paper आता है यह problem होता है फिर ग्रूप 2 के अंदर ही 40 माग का है शायद है इकोनामिक्स उसके साथ भी problem होता है अब इको क्या है कि वह last होता है इससे जल्दी से problem नहीं होता वहना उसमें भी लफड़ा आता है मतलब हर जगा यह problem आए गई जहां पर भी तो हमको थोड़ा सा भी जैसे अग यह तीन पेज का रिफ्रेशर जैसे पड़ोगे यह मतलब पूरे आगे तक के चैप्टर का एक समरी उठा उठा के इंपॉर्टेंट डाला हुआ है तो वैनेवर यू फिल दाट यू आउट आउट आफ टच कभी तुम आउट आफ टच हो गए सब्जेक्ट से और वापस तुम को रिदम में आना है तुम यह तीन पेज का रिफ्रेशर जैसे पड़ोगे फिर से पुरा यह लोड हो जागा दिमाग में कि हाँ यही तो उठाव टेट और फिर तुमको कॉन्फिदेंस आएगा तुम हर चैप्टर में इंटर कर सकते हो ठीक है तो अपना डिसक्शन विट और लिखा वए पढ़ों इंटरनल कंड्रोल फ्लोचार्ट ऑन पाचेस Är इंटर मिंफशन अपनेयों इन धरनल लुट व्लोचार्रट ऑन सेल्स रे इंटरुकान्ड फडिंटेंट्रन कंट्रोल आर्चर्टंडी इन थर्च्शन धाष्ट में बहुत इंपॉर्ट यह six pages के रेफरेंसर हैं इनके ऊपर नाम देखो लिखा होगा कहीं पर रेगुलर रेफरेंस बोलके यह ऐसा है जो रेड़ बुक में भी काम आता है यलो भी काम आता है जब भी भूलके बचलो फटाक से देख लिया रेफरेंस क्लियर हो गया दिमाग में इंटरनल कंट्रोल इसमें और भी चीजें है रेगुलर रेफरेंस के अंदर ही जैसे पेज 226 के टॉप पर ठीक है मैं भी बोल देता हूं बोड़ पर नहीं दिखा हो तुम्हारे पस है पेज्टू टूट्वेंटी से टॉप पर तुमको दिखना होगा बेसीग एलेमेंट्स ओफ और इस पढ़े सारा अभी स्टैंडर्स बने के बाद भूल गए दिक्कत हो रहा है याद नहीं हो रहा यह पूरा ओडिट महां मंत्रा यह सारे 27 स्टैंडर्स के अंदर जो जो इंपॉर्टेंस चीज़ को ठाके बनाया होगा है तो तो तुरन देखतें खोपड़ी में याद आ जा अब यहां से स्टार्ट होगा कि ओके बिया स्टार्टेंग कि कॉपी में हेरिंग और इंदेन विल स्टार्ट यू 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 विल लीव वन पेज फॉर इंडेक्सेशन यूर कॉपी शुट आलवेज हाव पेज नंबर्स अपना पेज नंबर लिए ना आज नहीं मतलब जबी भी खाली बैटरों समय रहे तो आप पेज नंबर प्लीज डाल लेना और इंडेक्स मेंटेन करना बहुत फाइदा होगा यह सब फाइदा तुमको एन मोमेंट में रिलाइज होगा ठीक है क्लासेज अपनी चलती जाएंगी एक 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 करके कॉंटेंट होता जाएगा कवर और तुम्हारे पास इतना श रफ्रेशर है सबसे पहले I am going to teach you what is ordered ठीक है सबसे पहले यह discuss करने जाते हैं तो मेरे एक बात का सवाल का जवाब देना बिजनस करने के कई फॉर्माट्स होते हैं प्रोप्राइटर्शिप, पार्टनर्शिप, कम्पनी, एट्सेटरा ठीक है which one is the most common and the most successful format for doing business, company, सबसे common and सबसे बड़ा format जो है वो company है, ठीक है, LLP बहुत बड़ी नहीं होती है, LLP छोटी है, companies बहुत बड़ी होती है, क्यों, क्योंकि सर उसका आप लिस्टिंग करा सकते हो, क्या करा सकते हो, stock market में करा सकते हैं, listing, IPO ला सकते हैं, क्या LLP ला सकता है, public issue, no chance, but listed company, public issue लाएगा, हजारों, लाखों, shareholders को अपने साथ, जोड़ देगा, उनका पैसा लेगा, और grow करेगा, इदम speed के साथ, so company is one of the best formats, company format में आप छोटा business भी कर सकते हो, और आप बहुत बड़ा business भी कर सकते हो suppose आपको एक छोटा धंदा करना है, company format में, तो you know the answer, you know the answer, OPC, full form, अचा, अगर दो लोग है तो, तो private company, not an issue, तो OPC और प्राइवट दोनो ही छोटे businesses के लिए, और अगर आपको बड़ा business करना है तो, public company, and उसको और फैलाना है, then you can get it listed on the stock exchange, और expand होगा, और पैसा आएगा, और गुरो करेगा, are we clear on this, तो company एक बहुत ही flexible format है, नीचे से लेके, छोटे business से लेके, बड़े business सबको cater करता है, now companies are governed by which law, तो companies act 2013 के अंदर एक requirement है, section number 139 to 148, governs company audit, it requires, मैं बोड पर काफी बड़ा लिख रहा हूँ, I hope पीशे तक और वर्चुल में सबको स्पश्ट दिखाई दे रहा होगा, it requires every company, it requires every company to get its books of accounts audited by CA. सबों ने लिख रहा है, बैप पीशे दिख रहा है तरको, इधर कौनर में सबको आप लोगों को visible है, इधर last bench भाई, ठीक है, मैं तो बड़ा लिख रहा हूँ, I hope पीशे तक पुरा दिख रहा होगा, क्या लिखा बोड पर पढ़िए, सबसे पहले तो हमें यह जानना है कि यह subject पैदा कहां से हुआ, यह पैदा हुआ company loss है, यह subject पैदा कहां से हुआ, company loss है, क्या तुम company loss में, total कितने sections होते हैं, 470, 470, in our syllabus, how many sections are there, 1 से लेके 148, उसमें यह वाला जो sections का आप रेंज देख रहे हो न, 139 से लेके 148, 10 sections होते हैं, both included, तो 139 से 148 is 10 sections, यह 10 sections जो हैं, इसी को हम कहते हैं, company audit, इसी को हम कहते हैं, company audit, यह हमारे audit के syllabus में भी आता है, और यह हमारे law के syllabus में, तो अच्छी बात ही है कि महनत सिर्फ एक बार करना पड़ता है, फल दो जगा मिलता है, ठीक है, इसका requirement क्या है, it requires that every, देखो किसी को छोड़ा ही नहीं, every company, every मतलब OPC भी आएगा, private भी आएगा, public भी आएगा, उसके उपर, listed भी आएगा, every company has to get its books of accounts, audited by CA. Okay, it requires every company to get its books of accounts, audited by CA, अभी यह scene क्या है, पूरा, मैं तुमको और explain करता हूँ, यह होगा है, हटा दू इसको मैं, हटा रहा है, ठीक है, start करते है, फ्रेश फिर से लिखो निया, डाइग्रम, company, company has prepared its financial statements, ठीक है, company ने क्या बनाया है, financial statements, F.S. का मतलब, financial statements, देखो, शुरू की classes है, तो थोड़ा तुम मुझे basics बताना पड़ेगा, हो सकता है कि यह basics तुमको अल्रेडी आता हो, तुम पहले से lower class में सीख ली हो, पता है मेरे को, ठीक है, पर फिर भी एक बार तो मेरे को zero से start करना पड़ेगा न, there are different background of students, कौन क्या, कैसे क्या पढ़ा है, शायद वो छोड़के गया था, तो एक बार तो मेरे को बताना पड़े गई, F.S. F.S. के अंदर क्या-क्या आता है, मैं बताऊंगा, ठीक है, if you disagree, then you tell me, F.S. के अंदर पांच चीज़ें आती है, when I say F.S. F.S. मतलब financial statements, इसमें पांच चीज़ें आती है, balance sheet, profit and loss, cash flow, notes to F.S. S.O.C. statement of changes in equity, S.O.C. ये पांच चीज़ें आती है, ठीक है, अब से हम लोग जबी भी financial statements बोलेंगे, अब से, ऐसे तो पांच चीज़ें आता है, मालूम है ना पांच चीज़ें, balance sheet, P.E.L., cash flow, statement of changes in equity, और ये तुमारा notes to F.S. अब से जब हम लोग F.S. बोलेंगे, because audit class में बार-बार-बार-बार-बार F.S. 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 बोलेंगे, तो तुम्हारे दिमाग में दो picture आना चीज़े, balance sheet, P.E.L., बस, तुम यही तो आज तक सबसे आदा बनाया है ना, 11 से लेके, अभी तक जितना भी तुमने accounts बनाया होगा, सबसे आदा यही दो बनाया होगा, बाकी तीन चीज़ उतना नहीं, तो यही सोचोगे तुम, ठीक है, तुम सोचोगे, जैसे मैं F.S. बोलूँगा, तुमारे खोपड़ी माना चीए, balance sheet, P.E.L., ठीक है, balance sheet के अंद अब यह इस को हम कहते है, financial statements, what is it, it is actually, it is actually, summary of, books of accounts, it is actually, summary of, books of accounts, ठीक है, अच्छा, books of accounts क्या होता है, books of accounts वो होता है, जो तुमने class 11 में सबसे पहले पढ़ना start किया, journal, journal को हम लोग बोलते है, book of primary entry, book of, फिर journal के पाचे, लेजर, लेजर को बोलते है, book of, अच्छा, इन दोनों के बीच में, cash book, cash book को क्या बोलते है, book of prime, come secondary entry, correct है, तो अपने journal सीखे वे, अपने ledger सीखे वे, अपने cash book सीखे वे, तुमने BRS बनाना भी सीखा होगा, book, bank, reconciliation, statement, तो वो जो दुनिया भर का, वो सब जो F.S. के, PL account के जस्ट पहले तक जो भी तुम बनाते हो, including the last trial balance, PL के जस्ट पहले last चीज़ क्या बनता है, और trial balance से तो PL balance बनता है, यह तो महलूम होगा, trial balance से अपना समस बनता है, तो journal से लेके trial balance तक जो भी है, सब क्या है, books of accounts, क्या एक company, अपना, मैं एक नया चीज़ बोल रहा सकती है, OPC से लेके उपर तक, क्या एक company अपना books of accounts, shareholders के साथ share करती है, क्या, नहीं, ठीक है, company आपके पास books of accounts कभी नहीं भेशती, आपके पास क्या भेशती है, FS, FS is a summary of books of accounts, और हम सब के घर में जो annual report आता है, बड़े-बड़े कंपनियों का, उसमे books of accounts होता है, कि FS होता है उसमें FS होता है, उसमें books of accounts नहीं होता, तो shareholder का ये हक नहीं है, shareholder doesn't have this right कि वो जा के बोले कि show me the books of accounts, he only deserves FS, he will get FS, he will not get books of accounts, you have to understand that FS originates from books of accounts, कोई shareholder है, वो खुद सी है, कोई shareholder है, वो खुद सी है, उसको FS पी डाउट हो रहा है, वो बोलते हैं, हमको original दिखाऊ पुरा books of accounts हम खुद मैच कराएगा, या आपका हक नहीं है, आप मांगी नहीं सकते books of accounts, आप register office में जाके चेकी नहीं कर से books of accounts, आपको वो हकी नहीं है, वो right C नहीं है, तो अब क्या किया जाए, we want to verify, कि भई जो इसमें लिखा है, वो सच है कि जूट है कि जूट है, क्या है, we want to verify, तो अब हर एक shareholder अलग अलग verify करेगा क्या, नहीं, इसके लिए हम appoint करते हैं, एक auditor, auditor कौन, CA, auditor कौन, CA, वो books of accounts को चेक करेगा, और FS को बताएगा कि सही है, कि गलत है, तो यह जो CA आता है, यह auditor, यह चेक करता है, books of accounts, और चेक करने के बाद बोलते हैं, हाँ, कि FS जो बना एकदम सही है, we call it, auditing the FS, we call it, auditing the FS, मैं board पर जैसा diagram बना रहा हूं, please वैसे बनाना, diagram का structure change मत कर देना, तुम लोग देखें सकते हो, कि मैंने right hand side में खाली space छोड़ा है, तो वो है, कोई purpose है उसका, तो company ने बनाया FS, FS को check कौन करता है, chartered accountant, auditor, इसके उपर भी बात करेंगे, कि chartered accountant, auditor कौन होता है, नहीं होता है, वो सब we will talk later, चेक करने के बाद, बंदा एक रिपोर्ट देता है, चेक करने के बाद, बंदा एक रिपोर्ट देता है, रिपोर्ट को हम लोग बोलते है, we call it independent auditors report, we call it independent auditors report, so company ने बनाया FS, उस FS को check on किया, auditor, CA, and then he gave his report, that's known as independent auditors report, basically in his report, he is giving an opinion, he is giving an opinion, अब इदर देखो, दो तरह की opinion होता है, तुम मेरे hand symbols हमेशा आया दखना, जब मैं बोलूँ इस तरह, clean opinion, क्या मतलब हुआ, thumbs up, clean opinion, clean opinion मतलब कि यह जो उपर FS है न, यह एक दम सही है, यह सही है, बस, इतना इसका मतलब है, ठीक है, और अगर यह सही नहीं है, तो, thumbs down, then he gives a different type of opinion, that's called, modified opinion, please learn these two names, clean opinion, modified opinion, clean opinion, modified opinion, यह ऐसा नहीं बोलेगा, clean and dirty, no, जो से clean opinion, modified opinion, ठीक है, और detail में बाद में है, अभी के लिए बस इतना याद रखोगे, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, clean opinion, मतलब सब सही है, इसको क्या बोलेंगे, modified opinion, मतलब यह सही, नहीं है, ठीक है, तो वो इसमें, report में, एक opinion देगा, हम लोग उसको बोलते हैं, expressing ओपिनियन अगर तुम थोड़ा सा जानना चाओ, तो एक एक एक्स्टा चीज बोल रहा हूँ, expressing opinion को अगर एक वर्ड में बोलना है, तो you can say, opinion, क्या बोलते हैं, opinion, ठीक है, to give an opinion, इसको हम लोग एक वर्ड में बोल सकते हैं, opinion, opinion is a noun, and opinion is a verb, ठीक है, opinion is a noun, opinion is a verb, तो तुम वैसा भी बोल सकते हो, तो मैंने लिखा, expressing opinion, अच्छा, अब ये दो documents बन गए, ये package बन गए हमारा, ये पूरा package, ये दोनो documents मिला कि हमेशा एक साथ चलते हैं, ये दोनो documents हमेशा एक साथ चलते हैं, बीश में plus बना दो, बीश में plus बना दो, ये दोनो documents हमेशा, ये दोनो documents हमेशा एक साथ चलते हैं, पहला document उपर वाले का नाम क्या लिखा है, एफ एस और दूसरे वाले का नाम क्या लिखा है इंडिपेंडेंट और अडिटर रिपोर्ट अब यह तो को यह ITC का एनवल रिपोर्ट है ठीक है एक बहुत बड़ी लिस्टेड कंपनी है आई-टी-सी ठीक है क्लास्मेट कॉपी बनाता है सिग्रेड बनाता है वही वाला आई-टी-सी के अनुवल रिपोर्ट आई-टी-सी का एजी-एम का नोटिस तो यह जो इतना मोटा एनुवल रिपोर्ट असफे तो बहुत सारी चीज़े हैं पूरा अभी तो बात नहीं कर सकते हैं लेकिन इसी के अंदर इस बुक के अंदर ही यह दो डॉक्टिमर्स भी हैं क्या-क्या एक साथ चलता है इनफेक्ट और्री रिपोर्ट पहले होता है एक बात में एक पढ़ने के पहली आपको और्री रिपोर्ट पढ़ लेना चाहिए कि यह क्या बोलता है सही है क्लीन तब तो मैं आगे ऐस पढ़ूँगा और चालू करते बोनी करता था बोलते दो दो देता है नो यह जो पैकेज है कॉम्बो यह किसके पास जाता है है कि लिखो अगर तुमने वहाँ पर जगा नहीं रखी है तो तुम नीचे लिख लो हुआ है है कि प्लीज जो भी पढ़ाऊं पो इदम कॉंसेंट्रेशन सुनना हाइफाई नहीं बोलूँगा इदम सिंपल सिंपल करके बताऊंगा और धीरे धीरे बिल्ट अप होगा ठेक है अती ज्यादा चुभलबाजी नहीं कर सकते नहीं तो क्याना कि सिल्वस पीछे चला ठाइस बनेखे और तो तब ही होता है जब खरें और तो आओगे एक बैच पर के चले जाओगे पर मेरा तो यहीं करियर है जैसे तुम्हारा जॉb एक दिन करियर बनेją प्लिफ ए तो यहीं करियर सकारा है नहीं एंड आई हाब तो इंजोई इस प्रोसेस तो वह तब ही होता है जब हर क्लास एक अच्छी क्लास बनके निकलती है फिर्स से लेके लास तो सेम स्पीड रहेगा बट तुमको भी थोड़ा अपना कॉंसेंट्रेशन हाई रखना चाहिए अच्छे समझना चाहिए यह किस किसके पास जाएगा किसके पास उन लोगों को हम कहते हैं यूजर्स क्या कहते हैं यूजर्स औंफ से एंड एर मींस ऑर्डिट अर्मीस ऑर्ज्रिट एक सबसे पहले किस लाए तुमको क्या लगता किस कर जाएगा तो पहला जवाब तो तुम सबों का एकदम perfect, you said shareholders, yes, I agree with you, shareholders और members जो भी बोलो एक ही बात है, ठीक है, member और shareholder में थोड़ा सा बस technical फरक होता है, उसमें भी नहीं जाते, एक ही होता है, तो member बोलो, shareholder बोलो, एक ही बात है, ठीक है, second, और कौन, क्या बोला, फिर से बोलो, क्या बोली, कोटे, नहीं, बिल्कुल नहीं, क्या बखा रहा है, नहीं, किसके बास, red t-shirt, हाँ, तुम, हाँ, बताओ, पूछ रहा हूँ, सवाल, हाँ, हाँ, उस पूरा zone में, तुम ही है, red color में है, अरे, second, वो बता रहा है, नहीं, अरे, बोल, कुछ भी बोल, debenture holders, अचा, बात ऐसी है, कि debenture holders के पास नहीं जाता, पर debenture holders का एक caretaker होता है, there is a person, who takes care of the debenture holders, that person is called debenture trustee, क्या बोलते हैं उसको, देखो, सबोस अगर माल लो, तुम लोग सब debenture holders हो, तो तुम लोग के बास नहीं जाएगा, तुम लोग के लिए caretaker appointed रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं, debenture trustee, उसके बास आता है, जिन banks से company ने loan लिया है, उनके पास भी a copy जाता है, ठेक है, banks, nbfc, nbfc का full form, non banking finance company, nbfc, financial institutions, तो इन सब से जिन से loan लिया है, इनके पास भी जाता है, इनको चेक करना होता है, ने company का performance कैसा हुआ है साल का, उनका loan का पैसा safe एक ही नहीं है, तो उनके पास भी जाएगा, कई जन चिला रहे थे, और वो बिल्कुत सही थे, गवर्रमेंट, गवर्रमेंट के पास भी जाता है, अचा वेना इसे government, it means income tax department, it means GST, it means ROC, सब, ठीक है, एक ही साथ नहीं, अब सब को अलग अलग मत बोलना बैठके, वो एक ही हो गया ना, कुछ लोग ऐसे होते हैं, जो यहाँ कहीं पॉल नहीं करते हैं, पर वो भी यूज करते हैं, उनके पास जाता नहीं है, the annual report is not given to them, but they use it, for example, तुम लोग सब स्टूरेंट्स हो, और तुम लोग को accounting standard का application देखना है, accounting standards या auditing standards या audit report इसा देखना है, तुम भी तो पढ़ हो गई है, तुम भी तो कहीं से मिल जाएगा, तुम वेबसाइट से डाउनलोड कर लोगे, ठेक है, तो तुम लोग भी तो पढ़ सकते हो यह, मैं teacher हूँ, मुझे भी यह चाहिए, पढ़ाने के पर, तो ऐसे बहुत सा आ गया, तब तो वो हर कोई इंसान डाउनलोड करके पर सकता है कि नहीं, that is available to everybody and anybody, कोई भी डाउनलोड कर सकता है, तो उनको हम एक नाम दे देता है, एट्सेट्रा, तो हम लोग सब एट्सेट्रा हो गए, ठीक है, क्योंकि हमारे पास आता नहीं है, हम लोग खुद वेबसाइट से डाउनलोड करके सर्च करके study करते हैं, ठीक है, अच्छा, एट्सेट्रा में, do you think khali students and teachers आएगा, और कौन, employee, employees लोग डाउनलोड करके पर सकते हैं, to know that how good the company has performed, what are the profits, what will be the bonus, profit जितना ज्यादा, bonus उतना ज्यादा, तो employee लोग भी पर सकते हैं, क्यों नहीं पर सकते हैं, supply लोग भी तो पर सकता है, company का जो regular supplier लोग है, वो भी तो जानना चाहता है कि company का financial condition कैसा है, वो भी कर सकते हैं, ठीक है, यह clear है, इन लोगों को अपने क्या बोल है, out of these five, those of you who don't have highlighter can underline this, ठीक है, listen to me, इन सबसे खास कौन है, shareholder, ठीक है, who has the right to select and appoint the auditor, out of the five, shareholders, हालाकि use तो पांचों करते हैं, पर auditor appoint करने का हक किसके पास है, सिर्फ shareholders, उपर कर तो डाइगरम, यह नीचे लिखने का, shareholders, appoint the auditor at AGM तो उसमें यह ओडिटर कोई लोग अपॉइंट करते हैं, अचाहिए, इसकी appointment का पूरा procedure अलग क्लास में आएगा, डिटेल में आएगा, बाद में अभी नीए, बस इतना यह दर को कौन अपॉइंट करता है, shareholders, यहाँ ता clear है, इतना नहीं की नहीं है, तो यह एक basic हुआ, अपना accounts, chartered accountant, the auditor audits the FS, and then he expresses opinion in a document called independent auditor's report, both these documents are used by several users, by several users, सबसे important user, shareholder, who appoints the auditor, shareholders, in which meeting, a, g, m, ठीक है, अब थोड़ा CA के बार में जानते हैं, CA क्या चीज़ है, ठीक है, नहीं जा जाए, वो diagram close कर तो, वो हो गया, उसको close करो, एक topic खतम हो जाए, मैं बोलूँगा close करो, मतलब line तान दो, मतलब हो खतम हो गया, इभी नया चीज़ चालो, ठीक है, इसे तुम्हारा भी तो copy मेरेगा ना, यह भी खतम हो गया, एक नया जड़क तो हम लोग अपने नाम के पहले सीय लगा सकते है वेन्यू कॉलीफाइप सिए इंस्टेट रफ मिस्टर थे जर जलता है पर डिगरी इंडिगेट क्या करता है सीए सब को आगेा हम लोग भी यह है और किस्य इंजिन्यर लोग है कुछ लोग Oke तो लिखना चालो हो गया नाम के पहले और खाली नाम के पहले नहीं गारी में भी लिए यह प्लस साइन बना पर रहता है और मोस्ट इतना भी सिय सब करेंग सिय का स्टिकर लगा रहेगा रॉटो होना चीयर अलग डिफरेंट जैसे तुम्हारी गैठे हट अधार जाए जाए है अब सी यह लोग तीन कैटेगरी हो सकते हैं कि सबस्यादा भाव होता है कि सीए इन प्रैक्टिस का कि सबस्क्राइब कर देता हूं इससे प्रश लेगा कौन क्या होता है नहीं होता है नोट डाउन करते हैं अब नोट तो करते हैं और वेनेवर आम राइटिंग अनिधिंग ओन बोर्ड यॉर सपोस्पोस्ट तो कॉपी नीडलेस तूसे अवरी टाइम जब भी आइटच बोर् या बुक में जाओं मेरे संग संग तुरंथ कॉपी करते रहना फॉस्ट के सी एन प्रैक्टेस सी एन प्रैक्टेस क्या होता है सुनो मैं तो यह बास समझा देता हूं जैसे क्वालिफाई किये क्वालिफाई करने के बाद तुमारा फाइनल क्लियर हो गया नमबर दे दो तो फो लुग तुमको एक मेंबर्शिपन दे देते हैं ठेक है यू घ्याट फे पलगा च्वालिफोर गालैक्टाइज अगर मेंबर्शिब नमबर त्याल्टिमीट प्रूफ यह ज्युद भी मेंटेट अग्लों तो यह ज्चाट्टर अक्वक्ता से पता न अब क्या होता है मेंबर्शिप तो मिल गई बन गए सी यह अब उसके बाद अगला स्टेप है वापस से फॉर्म भरो ठीक है और अपलाई करो बोलो कि मैं प्रैक्टिस करना चाहता हूं मैं क्या करना हरा हूं प्रैक्टिस तो वो लोग तुमको अलग से एक और देंगे छीओ फुल्फॉर्म कैंट !! ऑृफ सार्टिफिकेट ऑफ तुम प्रैक्टिस करना चाहते हो अपने नाम पर करना चालू कर दिया सोल प्रोपाइटर्शिप चलेगा ठीक है आप एक ओफिस देलो ओफिस अड्रस देना ज़रूरी अगर आपके पास ओफिस देने का पैसा नहीं आप अपने घर में ओफिस हो सकते हो वह भी चलेगा ठीक ओपने थि तो तो उत्योंड बाeler करें दूसरा तरीका ज़ो जहादा है पार्टनर्शुन है बाटनर्श्प आप एक पार्टनर्श्प फार्टनर्स्पर्म सकते हो कम से कम दो पार्टनर्स चाहिए और उपकाटनर्श्प उपना सकता हैं और इस उपर यह उपिस एक यह है सब कर सब क्या करते है यह बहुत ज्यादा लेकिन पार्टनर्शिप बहुत कम हो गया सब का सब अपने आपको किसमें गनवर्ट कर लिया लपी अच्छा बाइद वे मेरा कोचिंग सेंटर भी तो लपी है बट वी अनौट सी एफर्म कि आपका उडिटर कौन होगा इन तीनों रेड कलर में से कोई हो सकता है जो अपने उपर auditor point किया ना who can be your auditor either a proprietor और a partner और एन एललपी आप इसी को बनाते है अपना ओडिटर ठीक है second प्रजाती CA category में है हुज कि सर्विस जॉब थेक है यह लोग और डिट नहीं कर सकता है और डिट खाली कौन कर सकता है प्रैक्टिस वाला और कोई करें नहीं सकता और जिट सिर्फ यहीं कर सकता है फिस्ट केडिगरी second category नहीं कर सकता और अन देन आता है थर्ड केडिगरी जो ना प्रैक्टिस में है ना जॉब में जो एट्सेट्रा है जैसे मैं एट्सेट्रा हूँ जिनका अपना कुछ बिजनस प्रोफेशन है प्जी पी प्रोफिट्स अंगेंस फ्रॉपेशन ओन पीजी विपी अपना बिजनस अपना खुद का प्रोफेशन वैसे लोग् अब एटिबरदा गुप इस चार्टर अकाउंटन पटनाव प्रैक्टिस करता है और ना वो सर्विस्टो क्या करता है वो पीजी बीपी ठेक लॉट अप्रैक्टिस करते हैं ना सर्विस करते तो वह थर्ड केटिगी में जाएंगे ओडिट करने का अधिकार किसके पास है स फर्स्ट कैटेगरी के पास यह समझ में आ गया है ठीक है को यह हो गया है ख्लोस अब आता है अब आता है यह राओडिट रिफ्रेक्शर इस पर आजो अब इसका पेज नंबर है जे है ठीक है अब देखो अब ओडिट समझ के सब्जट क्या नहीं है अब एकदम प्रॉपर एक बुक से टॉपिक में चैप्टर में एंटर कर रहे हैं ठीक है और यह बहुत इंपोर्टन बहुत जबरदस्त है आगे तक काम आएगा ओके जबी भी तुमको लगे कि तुम सब् सब्सक्राइब करें और यह बहुत सारे टॉपिक्स बताऊंगा बहुत सारे टॉपिक्स जो आगे तक आने वाले तुम ध्यान से सुनना मैं लिखा भी दूँगा सब ठीक है लिखने का भी लोडने याद भी कर लेंगे परिदम कॉंस अपना हाई रखना पर्स टॉपिक ब पाइव स्टेप्स मिला उपर अगले पेश कर देखो खली बोड़ पे ताको एक बार डॉंट टर्ण यॉर पेश बोड़ पे ताको सेगंट क्या लिखा है बोलो ओडिटर का राइट सैंड पावर्स अट इस सेगंड टॉपिक थर्ड ओडिटर कैसे चेक करता है अकाउंट यह तुमारे सामने साथ तरकी प्रोसिजर लिखे वे हैं जो एक ओडिटर परफॉर्म करता है फॉर्थ इंटर्नल कंट्रोर्स पीछे बुक के लास्ट पेस्ट पे मैं लेके गया था आयव शोन यूदाट इंटर्नल कंट्रोल डाइगरम तो इंटर्नल कंट्रोल अशे लिखा हुआ है यहां राप रिस्क असेस्मेंट प्रोसीजर साप सबस्तेंटिव ओडिट प्रोसीजर ठेक सम्झाएगा सब इत विल टेक टाइम ऐसा नहीं कि अभी एक सांस में बोल देगा इविल टेक टाइम अन देन कम्स दिस वन इसे वह लिखा दूँगा मैं और यह पुरा कनेक्शन चल रहा है और यह पुरा कनेक्शन चल रहा है अब इसमें छे कंसेट्स हैं एक ही करके अपने डिसक्शन स्टाट करेंगे ठीक है फरस्ट कंसेट्ट तुम आज की क्लास में तुम देखो कि हम लोग कम से कम अरांट चार कॉंसेट तो डिसकस करी पाएंगे जहां तक है और तुम देखो कि तुमको काफी कमफट आ गया है तुम एक सब्सक्राइब करेंगे तुमको बोड़ाएंगे रहां नाओ लेट इस डिसकास हूँ प्रिपेर्स दी एफ एस एम गिविंग यू ऑप्शन हूँ प्रिपेर्स दा एफ एस ओडिटर और कंपनी कंपनी ओडिटर डस नॉट प्रिपेर एफ एस एक बात सोचो तुम अपना एक्जाम दिए जाके एक्जाम हॉल में और वो लोग आके बोले अपना अपना पेपर सेल्फ एवालवेशन करो खुछ चेक करो ठेक है अब बताओ कौन-कौन फेल हुआ समझगे बात को जो बंदा खुद एक्जाम दे रहा है पेपर लिख रहा है वो अपना पेपर चेक नहीं कर सकता बिकॉस अब्जेक्टिविटी तो रहेगा नहीं वो तो अपने आप देखो हम लोग भी तो हम लोग को तो यहीं लगता है कि हमने बहुत अच्छा तयारी कि कि हमने बहुत अच्छा लिखा है एक हमारा भी तो पीन होता है ऐसा नहीं कि हम बदमाश कोई स्टूडेंट है मैं बोलों कि हर शुर्ण यहीं समझता है कि यह उसने अच्छा लिखा है रहें पर वो तो सोच नहीं पार है तो इसलिए जो डॉक्युमेंट को प्रिपेर करत क्याइब करते हैं अच्छा वह संदूरा यहां आपनी करता है और स्थी नहीं कर सकते अध़ कि क मैंने कर सकते नहों टेकनिकल चीच बोलने लों घ्रि कि और ऑड में स doing investment of the company क मैने ती हालाइट हुआ यह migड यह हूं जोतर वहत अपने सेलबस में सी इस भी है और लॉंग कोशन भी दो तरग आए ठीक है चार-पाँच मां का कोशन भी आता है एमसी क्यों भी आता है के स्टरी वेस्ट एमसी क्यों भी आता है तो अपने को हर्ची एदम पुरा एदम क्लियर होना चीह है ओके यूप और टी और किस defense the answers management and ho Worja किंट इसा डी अठीटरी थी तो वह पका accounts के ओ पर कुछ तो गरता उगा कुछ तो चैक करता होगा जो वह करता है उसे हम कहते हैं आअड़ी प्रसीजर्स क्या बलता है अड़ीट फ्रसीजर्स so he performs audit procedures on the accounts quotation में डाल दो underline कर दो या box कर दो जो भी जो हाईलाइट नीड़ा है तो कोई दिखर दिखर नहीं है तो में box मना दो ऐसा एक है so auditor performs some audit procedures ठेक है हर एक service provider के अपने पर ऐसा ज़रूरी नहीं है, और बिमारिशां इतनी कॉंपलिकेड़ भीहें कि डॉक्टर रिस्क नहीं लेना चाहता, कि केवल एक स्म्टम्स की बेसिड़ी में जज्च करेप remotely अगर भूत जरूंझा को घ्लत मेडिशन देता है तुम्कों बूच हो गया, तो liability किसकी बनती है उसकी तो वो रिस्क क्यों लेगा उसको क्या commission मिल जाएगा test से या नहीं से तो इसलिए test ज़रूरी है तो उसके अपने procedure है वो करता है और फिर वो करके बोलता है कि आपको यह भी मारी है यह medication आपको लेना है exactly the auditor also is supposed to perform some procedures those procedures are known as audit procedures अब इदर आप देखो यह auditor जो है क्या-क्या steps करता है एक दम serial order में लिखा हुआ है दिख रहा है one two three four five तुम लोग सब एक काम करो फॉर और फाइफ को मर्च कर दो कि यार ओपीनियन तुम्हें दो में सेखी दे सकता हूं या तो clean या modified दोनों तो नहीं दे सकता ना मैं है ठीक है ओके चलो अभी discuss करेंगे मैंने सब लिखके दिया है तुमको बोर्ड पर दिख रहा होगा step one two three four five second column के उपर क्या लिखा है short step और फिर अंदर में क्या लिखा है long step या detail तो step number one क्या audit procedures हम लोग auditor क्या करता है he performs audit procedures that's the first step short में बोलेंगे एपी उधर कोना में एप शौर्ट में बोलेंगे एपी एपी एप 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 एक दिन यह सब तुमको खुद करना पड़ेगा मतब जब तुम पास कर जाओगे इंटर आर्टिकल शिप चालू होगी हम लोग का प्रोसेस बहुत सिंपल्स है कि वेनवर यू क्वालिफा इंटर उसके बाद तीन साल का एक आर्टिकल शिप कुछ स्टूडेंस ऐसे होते हैं कि वह आर्टिकल शिप के साथ सा सूचते हम डबल कोर्स कर लें हम मतलब और भी पढ़ाई करने साथ में मैं कभी स्टूडेंट को सब्सक्राइश जाओगे तुम बलकि ठीक है कोई दरकाई नहीं है जब तुम्हारे इंटर क्लियर हो गया तो तुमको लग रहा है फाइनल दूर है अरे वह एक दिन पास आ जाएगा एकदम तुमको क्या लग रहा है धाई साल का क्या पर तो एक और कोर्स बीच में कर लें अरे धाई साल ह तुम काम पर जाओगे काम सीखोगे कल जब तुम क्लियर कर लोगे सीए और तुमको इंटर्व्यू के लिए जाना पड़ेगा वो तुमसे सीधा पूछेंगे बायो डेटा में सब कुछ दिखा है तुमारा लिखा हुआ कि तुमारी डिगरी के 10-12 क्या मार्क शीट सब कु चाहिए है तो वो कि निट्यों में समझा जाएगा वह इंट darum में पूछ चेगा ना जोब में विए दंगे से यह आपने किया था तुम्हारा अगर नॉलेज शार परेगा तो बहुत अच्छा काम करके होगे ठीक है इर्रेस्पेक्टिव विच फर्म यू आर गोइंग फर आटिकर्शिप हर किसी को तो बिग फोर में नहीं मिलता ना सब किसी को थो ना बिग फोर में जाएगा इतने सारे शुर्ण से तो अच्छा होई जाएगा तो बहुत फर्स्ट स्टेप जब तुम जाओगे क्लाइंट के मतलब अभी सोचो कि तुम्हें को आडिटर हो तुम्हें एक आर्टिकल असिस्टेंट और तुम जा रहे हो क्लाइंट के ओडिट करने के लिए ठीक है तो पहला स्टेप क्या है यू have to perform audit procedures क्यों कर रहे हो procedures what is the reason behind the procedures you are looking for mistakes you are looking for mistakes in accounts mistakes in fs accounts or fs में मिस्टेक ढूड़ने कर रहे हो तारीफ कर निकले नहीं कर रहे हो हमारा attitude ही negative होता है हम लोग गल्दी रूडने चाहते हैं यह नहीं देखने चाहते कि अच्छा है बहुत बड़ी अकाउंट्स बनाया जीते रहो नहीं हमारा attitude ही है कि हम गल्ती रूडने गए हैं सबोस्थ उनका अकाउंट्स 99% सही है उनकाकाउंट्स क्लाइंट काकाउंट्स 99% सही है 1% प्रॉब्लम हें हम फिर भी नाइक ही देंगे हम तारीफ नहीं करेंगे कि समें इनानभी है ना बहुत अच्छा अरे वह परपस ही नहीं है audit का ओर्डिट का परपस तारीफ करना नहीं है ओर्डिट का परपस रेटिंग देना रैंक देना नहीं कि क्लाइंट नॉंबर वन एक लायं नंभर फाइव नहीं और इंदर जो मिस्टेक्स मिलती है उनको बोला जाता है MMS मैंने अनलाइन किया तुमको दिख रहा होगा Material Misstatement Material Misstatement Short में क्या बोलते हैं अपने MMS Material Misstatement तुम क्लाइंट के यहां अपने attitude सही रखो तुम क्लाइंट का तारीफ करने जा रहे हो कि सिर्फ गलती ढूणने है हाँ तुम एक तुमारा attitude एक दम fault finding attitude है तुमारा attitude का एक दम fault finding attitude है कि एक परसेंट भी गलत है तो वो क्यों हमको वही घरबड है I will give modified opinion तो हम MMS ढूणने के परपस से जाते हैं हम कोई तारीफ के परपस से बिलकुल नहीं जाते हैं यहां तक clear है अच्छा आप कर रहे थे audit आपने ढूण लिया सारा mistakes बहुत दबा के audit किया तुमने भेंकर audit procedures परफॉर्म किये you found out all the mistakes next what mistakes मिल गया तो क्या करोगे you will tell the client to rectify those mistakes you will tell the client to rectify those mistakes many people think wrong student को क्या लगता है कि हमको सर्मिस्टेक्स मिल गया client के तो I will express modified opinion अब गलत हो आप सीधा modified opinion ऐसे नहीं देते हैं आप पहले उनको बोलते हो कि ये mistakes हमको मिले है please आप इनको rectify कीजिए rectification entry जानते हो न तो उनको बोलो कि please rectify कीजिए in fact हम लोग क्या करते हैं सुन लो हम लोग को mistakes मिला तो हम लोग उस mistakes को rectify करने के लिए rectification entry बनाते हैं हम लोग auditor and then we give that list of rectification entries to the client and we ask them please pass these entries so that your mistakes get rectified if you do that we will give clean opinion and if you don't do that we will give modified opinion इसम्पल ये हमरा duty है ठीक है ये कोई illegal काम नहीं हो रहा कि गल्ती मिली तो ठीक करा देते हैं ये इस आवर ड्यूटी ये ड्यूटी कहा लिखा हो है मैं बता रहा हूँ S A 450 क्या बोला मैंने S A S A का मतब होता है Standards on Auditing 450 उसमें लिखा हुआ है कि जब audit में आपको mistakes मिले आप उसको जमा कीजिए client को आप rectify करने बोली वो rectify करेगा कर देता है तो clean नहीं करता तो modify तो step 3 करेक्शन करेक्शन मैं करूँगा करेक्शन मैं करूँगा कि वो करेगा Fs बनाया कौन तो rectify भी वही करेगा तो एक बार पहला तीन स्टेप्स को देख लेते हैं green अपर फोकस करो please सब कोई Green law only look at the green color number one क्या करोगे AP Number two क्या ठूँनडे मम्स में म्म्स क्या करोगे आप करेक्शन करेंगे नि कर वाएंगे करेक्शन कर वाएंगे नट करेंगे थे कि वोर्ट स्टेप the last step if they agree to rectify all the mistakes या फिर उनके मिस्टेक्स था ही नहीं तो कौन सा उपीनियन नहीं माना कि अगर तो एक बर अपने सिक्वेंशल स्टेप्स देख लेते हैं इधर हो गया लिखना सबका स्टेप नंबर वन एपी स्टेप नंबर टू एम एम एस स्टेप नंबर थ्री स्टेप नंबर फोर कि अभी फर्स्ट कॉन्सेब्ट खतम होता है रिवाइस मारते बर और क्या क्या करता है स्टेप बई स्टेप बताईए स्ट्प नंबर वान एपी करता आ प्रोसीजर प्रफॉर्म करता है वह तक पता छले कि गलती है कि नहीं है स्टेप नंबर टू में मैंमने में ईक बाइप सोच के बोलो कि ना चीह और प्रोसीजर प्रफॉर्म किये T कि ऐसे थोड़ना होता है कि तुम गए क्लाइंट कि तुमने एफस के उपर से हाथ रखा है हरी पॉर्टर की ओलाद हो तुम एफस पे हाथ रखते है अपने आप सारा MMS निकल के आगा ऐसे थोड़ना होता है फर्स्त प्रोसीजर दें MMS ठेक है तो इसले सिक्वेंचिल प्रोसस्ष अच्छा-फ्टर आफ्टर आप आउड यह विल थे लिए थे लिए इस टो थे Pacific करेक्शन चैनल नाट भॉलो का क्या विज्डिशन और उससे मेरा डिजिजन शाइड ओगा if they decide to rectify it, I will express clean, if they decide not to, I will express modified, clear rhythm it done, that was the first concept abate neiche auditors rights and powers, that is the second concept, ठेक है okay, यह हमारा second concept है, ठेक है अच्छा, rights and powers क्यों चाहिए, duty करने के लिए rights and powers क्यों चाहिए, duty करने के लिए, मैं आज यहां पर खड़े ओकर as a teacher पढ़ा रहा हूँ पढ़ाना मेरा duty है power नहीं है पढ़ाना मेरा duty है वो मेरा power या मेरा rights नहीं है, पर class में decorum maintain करवाना चिला देना, डांटना वो मेरा rights है, because I need those rights and powers to discharge my duty ठीक है, तो rights अलग होते हैं, duties अलग होता है, जब तक एक CA के पास rights नहीं होगा, powers नहीं होगा, वो कैसे check करेगा, वो कैसे अपने procedure perform करेगा, let me give you one example, inventory inventory का मतलब समझते हो, inventory, ओके, अब तुम बड़े होगे, अब से inventory बोलने का आतर डाल लो, stop saying opening stop, closing stop, you say inventory, ठीक है, inventory is one of the most dangerous items, inventory में सबसे आदा गरपर होने का chance होता है, inventory में सबसे आदा गरपर होने का chance होता है, कि inventory की value को उपर निचे कर सकते हो, क्या client अपने books में inventory को MRP पर दिखाएगा, क्या inventory MRP पर दिखाया जाता है, किस पर, सिर्फ cost, हाँ, हाँ, ठीक है, cost or MRP चवरेश दोबर, now who decides what is the cost, cost sheet, cost sheet से आपको पता चलता है, cost sheet में तो वो लोग दायां बायां कर सकते हैं न, जरुरूइत cost sheet में सबसे घटिया, dangerous item है, overhead, overheads का किस प्रकार से क्या division किया है, उसका खुद 67 methods होता है, और उसकी वज़े से पुरा answer change हो सकता है, there are so many different methods of overhead absorption and allocation, एक तरफ तुमारे पास absorption costing है, फिर activity based है, marginal है, standard है, relevant costing है, इन सब में answer लग लगा जाएगा, और client फिर से तुमको बेवकूफ बना देगा, तो हमको तो पुरा उसका cost sheet समझना पड़ेगा, कि भी value सही दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है, तो inventory for dangerous item है, ठीक है, अब inventory check करना पड़ेगा न, dangerous item है तो, हम लोग client को बोले, sir आपके four go-downs है, कितने? हमारे लड़के लोग, या लड़की लोग जो भी, वो जाएंगे check करने के लिए, ठीक है, CA बोला client को, कि मेरे जो team members है, audit team, मैं भेजूंगा, वो आपके चारो go-down पर जाके, same time पर stock count करेंगे, वो बोला no, वो मना कर दिया, वो बोला आपका go-down में क्या काम है, आप लोग accounts चेक करने आयो न, तो head office में आओ, head office के अंदर, मेरा बात समझ में आ रहा है, a company has got several places, ठीक है, तो वो बोलता है कि आपका तो accounts चेक करने काम है, तो head office में आओ, head office में सारा accounts रखा हुआ है, accounts department में, वो चेक करो जाओ, why do you want to go to this warehouse, तो हम लोग बोलेंगे, warehouse में inventory है, और यह तो कोई नियम है नहीं, कि आपने अपने accounts book में inventory इतना का बता दिया, तो सच मुझ इतना का है, वो तो हमको चेक करना पड़ेगा, how can we trust your accounts, we have to verify that you are showing that you have got an inventory of 50 crore rupees, वो है भी कि नहीं में बोट जाना पड़ेगा, वो बोलता है लेकिन warehouse में जान नहीं सकते हैं, अब अगर वो मेरे को warehouse में जान नहीं नहीं देगा, तो I cannot perform procedure, और मैं procedure यह अगर नहीं perform कर पाऊंगा, तो मैं opinion कैसे दूंगा, you are getting my point, so I need those powers, I need those powers, कि मैं आपके premises को visit कर सकता हूं, आपके कोई भी premises को मैं जाके visit कर सकता हूं, आपका showroom, warehouse, factory, sales depot, HO HO मतलब होता है, head office, मैं आपके किसी भी premises को visit, बस आपके घर नहीं आँँगा, पर बाकि आपके जितने भी business premises है, उन सब जगह मैं visit कर सकता हूं, I should have that power, second, मैं आया हूं, FS चेक करने, FS किसे पैदा हुआ, books of accounts, books of accounts किसे पैदा हुआ, voucher and invoices, books of accounts किसे पैदा हुआ, vouchers and invoices, books of accounts में journal entry में, वो कुछ भी journal entry मार देगा, तो मैं भरोसा कर लूँगा क्या, कि मेरे को चेक करना पड़ेगा, अगर उसने कोई journal entry मार रहा है, तो मैं बोलूँगा इसका voucher दिखा, इसका invoice दिखा, तो I must have the rights to check all the books and papers, क्या बोला मैंने, books and papers, accounts कि जितने भी supporting documents है, वो सब मुझे check करना पड़ेगा, तो वो मेरे rights होना चाहिए, मैंने दो बोल दिया, एक मैने बोला विजित, all premises, दूसरा मैने बोला, check all the books and papers, अभी तीसरा एक और, last, I may have to ask questions, because everything is not clear from the books, everything is not clear from the books and papers, so I must have the right to ask, ask whom, directors, employers, even outsiders, debtors or creditors, debtors or creditors, insider होते हैं कि outsider होते हैं, I must have the right to ask them also, कि उनसे भी मैं बातचीत कर सकूँ, उनसे मैं पूश सकूँ, I must have the right to inquire, internal people as well as external people, यह rights होना चाहिए, तो यह सब rights एक auditor को कौन देता है, Companies Act, यह पावर देता है auditor को, कि यह तीन चीज़ें आप कर सकते हो, इससे आप audit अपना परफॉर्म कर पाऊगे, फर्स्ट पॉइंट, बुक्स हैं, आप सारे बुक्स और डॉक्यमेंट्स मांग के चेक कर सकते हो, सेकेंड पॉइंट, सीक इंफॉर्मेशन, एन एक्स्प्लानेशन, मतब सबसे सवाल जवाब कर सकते हो, कोई भी यह नहीं बोलेगा, कि अपना काम करो, अपना ही तो काम कर रहे हैं, सवाल पुछना हमारा काम है, तो जॉब है, हम लोग जाके, एंपलॉई से कितना भी सवाल जवाब कर सकते हैं, एंपलॉई लोग जो होते हैं, क्लाइंट के वो सबस्यादा घवराते हैं, भेंकर, तुम उनसे हर चीज का जवाब मांगोगे, और वो घवराता रहेगा, वो परिशान हो जाएगा, प्रिश्ट्रेट हो जाएगा पर ये हमारा काम है, उसके Frustration का कुछ नहीं कर सकते तक एजिए, वो फालतड़िगा Frustrate हो रहा है, उससे सवाल पूशा गया है, या तो उसके जवाब मालूम ज़ते, से नहीं तो तो बता हैं तो बता दो, सिंपसी बात है तो ये हमको पावर देता है हम सबसे पूस्थाच कर सकते हैं इसको inquiry भी बोलते हैं क्या बोलते हैं इसको inquiry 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 ठीक है थार्ड विसिट सारे ब्रांचेस वगएरा में हम लोग विसिट कर सकते हैं वो हक है हमारे पास ठीक है तो ये तीन राइट सें पावर्स हैं जो हमको ताकत देता है कि हम लोग क्लाइंट का ओडिट कर सके अब थोड़ा एक लेवल उपर जाते हैं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास इससे बहुत ज़्यादा पावर होता है तुम लोग सबने सुना है यह सुना तो होगा फिल्मों में आता है रेड पड़ा है रेड इंकम टेक्स का भी होता है CBI का भी होता है ठीक है RBI वाले भी रेड कर सकते हैं रेड में क्या होता है बवाल पावर होता है इसतना तो कुछ भी नहीं है रेड जब होती है तो forceful entry होती है forceful entry auditor जो होता है पूछ के जाता है auditor client को बोलता है कि देखे on a particular date my team members will visit you or go down for checking inventory are you okay with it रेड में पूछते नहीं है आज आते हैं and nobody can stop them they have the power of forceful entry forceful entry का power कहां से आता है तुमारे इलाके का जो district magistrate होता है IAS officer उससे warrant लेके आते हैं वो लो तो उनके आस power होता है कि आपके premises में forceful entry कर सकते है number one यह power हमारे पास नहीं है ठेक है हम लोग को अगर जाना है MD से बात करने के लिए MD मतलब managing director तो नौक करना पढ़ेगा ठेक है वो नौक नहीं करेगा भग तोर के अंदर घुज जागा सीधा ठेक है second हम लोग company के MD director से बात कर रहे थे important question पूछ रहे थे उसका phone बजा तुन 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 वो बोलेगा documents request करते हैं प्लीज document देदो प्लीज document देदो देता हैं यह document क्लाइंट का सबसे बुरा आदत होता है वह लटका देता है तुम उससे document मांगो के कल देदेंगे परसो देदेंगे तरसो देदेंगे हर दिन एक नया परसो आ जाता है यह लोग लुट करने आ रहे हैं document request नहीं करते चीन लेता है साइड कर देगा सारा office का वो जो चैबिंस वगला सब डॉपन आप करेगा सारा documents चीन लेगा और लेके चला जाएगा हम लोग document लेजाए हम लोग ले जाते भी एक पहली बात है लीगली स्पीकिंग ऑडिटर ड़सनाट अब पावर तो कैरी दोक्यूमेंट्स अलाउड नहीं है पर फिर भी हम लोग ले जाते हैं वह पूछ के क्लाइंट से चाहिए ऑडिट के लिए तो ठीक है ओपिस देजाओ नहीं तो लीगली ऐसे ताक अपनी ऑडिट में आने का और कि जो रेड़ करने आता है उसको क्या बोलते हैं इन्वेस्टिएटर ठीक है अब भैंकर पावर्स वी डूंट हाव डाट पावर्स क्लाइंट कभी कभी शगड़ा भी कर लेता है अच्छा क्लाइंट भी ना मुद एक ठीका काड़ता है मतलब एक मारवाडी में कहवत है मतलब तुम्हारी ओकाद देखके तुम्हारे साथ बीहिवियर करता है मतलब मैं क्या बोल रहा हूं जैसे महां लोग सी ये पार्टनर वह बात करेगा तो क्लाइंट हास जी सर जी और आर्टिकल लोंडा बात करेगा हावे समझ रहों मतलब मतलब इस ताइक दर ट्रीटमेंट वेरी इस डिपेंडिंग ओन विच लेवल यू आ ठेक है और यह लोग जाएंगे ना तो वह तो बिस जाएगा नीचे और क्या रेड़ कारपेट ठेक है तो एक बहुत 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 होता है इन लोग को हम लोग बोलते हैं कि लिख लो कि यह दो शब्द कहां से आए यह दो शब्द कहां से आए गोरों के टाइम पर बिटिश टाइमस में कोई जज था ठेक है बड़ा शॉक्त था उसको लिट्रेचर का और कुटों का तो उसने एक्जाम्पल देते वक्त कुट्टे की एनलोजी यूज कि ठेक है ठूँए और इन्वेस्टिकेटर जो होता है वह उस टाइप का कुट्टा होता है इस तरह से वाच डॉक जो खाली भाव भाव करेगा काटेगा नहीं ब्लड हाउंड इस शिकारी कुट्टा ठेक है आके बुक्स को पुरा साथ में रह जाएगा तो यह बहुत फेमस एक्जाम्पल भ बोलेंगे इसको एक्स्प्लेंग करो ठीक है अम रोग एक्स्प्लेंग करेंगे तो क्लियर है जाए निदो कॉंसेप्ट में थोड़ा बात में जाएंगे ठीक है पहलेक ब्रेक अभी दूरिंग दे ब्रेक अहट फ्यू डाउट्स वह मैं डिसक्स कर देता हूं फर्स्ट फॉल अगर आप सी यह होने के बाद सर्विस कर रहे हो क्या करें हो सर्विस या फिर आप मेरी तरह किसी बिजनस में प्रोफेशन में एंगेज़ दो तो आप सी ओपी होल्ड नही नहीं कर सकते प्रोफेशनल एथिक्स जैसी तुम सी यह बनते हो यू और गवर्ण बाइदी चार्टर अकाउंटेंट एक नाइटीन फॉर्टी नाइन एक एक चार्टर अकाउंटेंट एक नाइन जो मुझ पर अपलाई करता है और उसके लास्ट में दो शेडूल जहां प वह वह इंडियाल है वैसे तो बचर में डभी चलता बर क्या वह आओड पर लॉड नहीं है ठीक है तो आप ये कभी नहीं कर सकते कि आप मतर्ब सर्विस कर रहे हो और फेससाइड बर सीओप लेकिंगे उपना कर रहे हो आप इसा करेगा ही लोग पर वह टो यू रूक तो audit procedures अभी अपने चालू करते है audit procedures AP मैं बोला था कि audit procedures में जाने के पहले मैं डिफ्रेंट चीज पढ़ाऊंगा जो बहुत ही अच्छा है जो जानना ज़रूरी ही तुमारे लिए इंटर्नल और तुछ इंटर्नल कंट्रोल का लोगा है जो अपने को सीखना है बुक के लास्ट में जाओ लोगे तो तुमको मिलेगा इंटर्नल कंट्रोल फ्लोशाट् आल परचेज यह नइए इसके पहले एक पेज इसके पहले पेज क्या लिखाए बोलो इंटर्णा कंट्रोल फ्लोचार्ट और सेल्स मैं भी यह समझाने जा रहा हूं एक क्लास में मैं सेल्स बता देता हूं और एक क्लास में मैं पर्चेस क्या ज़ुच्योद दोनों आइडिया हो जाएगा सबसे पहले př ज्नारी धृटर्पन प्रेंटर्ट इन्टर्नल कंट्रोल ये वरट्व्रका मतलब क्या होता है सुनो मेरी बात को audit subject के अंदर कुछ words ऐसे हैं जो बार बार आते हैं जैसे fs fs तुम सबको पता है i have told you दूसरा mms material misstatement ठीक है ऐसे कुछ words है जो बार बार आते हैं उसी में से एक है internal control यह word बार बार आता है तो यह होता क्या यह समझना बहुत जरूरी है ठीक है देखो किसी भी business organization में किसी भी business organization में कोई भी process करने के लिए एक तरीका होना चाहिए बहुत जरूरी है नहीं तो वो organization चल नहीं सकता ठीक है there has to be a proper protocol protocol का मतलब होता है तरीका जो आपको follow करना ही पड़ेगा ठीक है that's called a protocol हर organization में प्रोटोकॉल होना चाहिए वरना वो चल नहीं पाएगा एक बार बताओ business के एक आदमी अकेला चला सकता है आज यह थोड़ना हो सकता है कि मैं अपने अकेले दम पे पूरा का पूरा यह center चला लूँ यह तो हो ही नहीं सकता I need people to help me जो पूरा वो process carry out करेंगे एक तरीका होगा एक प्रोटोकॉल होगा आज जैसे तुम इस center में घुषते हो तो तुम लोग को एक ID card मिला तो नीचे वो नागेंदर जी है वो तुमारी ID card को चेक करते हैं फिर student की entry होती है तो यह process है यह protocol है कि student will be entering the center by production of ID cards तो वो ID card बनाना पड़ा वो ID card बनाना पड़ा और फिर issue करना पड़ा और तुम वो दिखाते हो और तुम center में प्रवेश करते हो that's a protocol ठीक है अचा जब तुम लोग enroll किये तो उसवक्त भी तो एक प्रोटोकॉल था सबसे पहले तुमको एक student application formula जिसमें तुम अपना details fill out कि उसके बाद वहां पे staff जो भी बैठा होगा वो तुम्हारा invoice बनाया होगा पुरा भर के invoice में तुमने देखा होगा वह पुरा तुम्हारी invoice के basis पर तुम्हारा enrollment list बनता है so many things happen तो all this is what a protocol of system auditor को इन सबसे क्या मतलब है अरे बहुत मतलब है बहुत ही मतलब है अगर ये सारे process और protocol एकदम सही काम कर रहे हैं तो mistakes की chances बहुत कम और अगर ये processes अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं तो mistake की chances बहुत हाई ये बात को समझ रहे हो तुम who am I auditor and I am here to find mistakes so first of all I should see what is the chance of the mistake whether the chance of the mistake is very high or whether the chance of the mistake is very low mistake होने का overall assessment को auditor जो है वो bloodhound तो है नहीं जस बोला था bloodhound नहीं है क्या है हम लोग हम लोग के लिए ये तो possible नहीं कि हम लोग पुरा 100% एक एक चीज चेक कर सके है 100% एक चीज चेक करने के लिए पावर हो जादा चाहिए उत्ता पावर हमारे पास नहीं है कानून हमको एक the law gives us a limited power and with that limited power we have to check everything to the extent possible तो please understand आप पहले calculate करो कि what is the chance of mistake in this company what is the chance if the company has good systems good protocols the chances of mistakes are less if the company doesn't then the chance of mistakes are high that is why a auditor ko internal controls समझने पड़ते हैं तुम किसी भी क्लाइट के आजाओगे तो more or less 50 60% internal control हर क्लाइट में सेम होता है पर कुछ कुछ अलग भी होता है what is internal control internal control means a set of procedures a set of procedures जो क्लाइट के होता है मेरा audit procedure नहीं क्लाइट का प्रोसीजर not my audit procedure client का प्रोसीजर ठेक है यह जितना जबरदस्त होगा mistakes की चांस उतने कम होंगे हम आपको audit करते हो तो उतना कम मेहनत करना पड़ेगा अब थूदिस आपको इंडिरेक्ली समझना पड़ता है ठेक है जैसे एक बात को समझों तुमको अगर किसी एकदम छोटे बच्चे को समझाना है कि दिन क्या होता है रात क्या होता है तो जब तक तुम दोनों उसको नहीं दिखा दो चाहिन का पड़े के लिए वह समझ नहीं सकता है तुम किसी को जो पहली बार आ रहा है उसको तुम बोलोगे यह देखो यह दिन होता है तो समझेगा निए उसको फिर रात दिखाना पड़ेगा तो जब लाइट है तो दिन है घ्ल लेकर क्योकिलेशिए में मिल्स टीתथ अरशीयशी सिर्ट में यारत close Spanish पहले आपको समझना पड़ेगा प्र तो लेद आए को अधीर सब्सक्रांइब have a look at the process, इस process का नाम क्या है, sales process, क्या नाम है, sales, अच्छा, sales तो हर company का blood flow है, bloodline है, cash flow तो उसी से आता है, तो sales तो सबसे important है, PL account के अंदर सबसे बड़ा figure कौन सा है, sales, सबसे बड़ा figure, तो यह sales का procedure है, अब typically एक organization में sales कैसा होता है, मैं समझा रहा हूँ, चार departments involved होते हैं, कितने, sales के अंदर कितने department involved होते हैं, चार, highlighter लेकर highlight करना, marketing department, marketing department, marketing and sales, कंपनी के अंदर एक marketing and sales का team होगा, next, warehouse, warehouse मतलब गोडाओं जहां पे सारा stock रहता है, warehouse मतलब गोडाओं जहां पे सारा stock रहता है, third, factory, जहां production होता है, जहां से goods बनकर, warehouse में भीज़े जाते हैं, and हम लोग के लिए सबसे important कौन सा है, accounts department, सबसे important कौन सा हमारे लिए, accounts department, accounts department कहां पर located होता है, head office के अंदर, accounts department कहां पर located होता है, head office के अंदर, ठीक है, तो यह आप देखो यह हो गए अपने चार दिपार्टमेंट्स, accounts, marketing, warehouse, and factory, ठीक है, now, sales का process, यह चारों को मिल के करना है, sales का process, यह चारों को मिल के करना है, यह अभी मैं बहुत ही important concept प्राहने जा रहा हूँ, यह बहुत अच्छा concept है, यह समझ गए न, तो audit में command आ जाएगा तुम्हारा, ठीक है, ध्यान से सुनते रहे न, जो मैं डिसकास कर रहा हूँ, इस पूरे डाइग्रम में, दस steps है, सब numbering किया हूँ है, बट भागो मत, धीरे धीरे मैं समझा रहा हूँ, मेरे सब से चलो, ठीक है, मैं तुमको कुछ special चीज़ें बताऊँगा, जैसा तुमने कभी सोचा नहीं होगा, कस्टमर जो होता है न, कस्टमर, सेल्स किसको करते हैं, कस्टमर को, क्या कस्टमर आपके चारों डिपार्टमेंट से जा जाके बात करेगा, चारों डिपार्टमेंट में दोड़ता फिरेगा, कि वो सिर्फ एक जगा बात करेगा, वो एक जगा है, marketing and sales, तो यह आपका कस्टमर है, उपर, कस्टमर को हम लोग C बोल रहे है, ठीक है, शॉर्टमर मतलब C, नथिंग इधार, कस्टमर ने, मार्केटिंग के पास क्या भेज़ा है, नंबर वन, P.O. P.O. मतलब होता है, परचेज और, P.O. मतलब, P.O. मतलब, परचेज और, तो हमारा जो कस्टमर है, वो कोई, मतलब मामूली आदमी नहीं है, वो एक कमपनी है, हमारा कस्टमर कौन है, कमपनी है, जो हमसे इंडस्ट्रियल गुड्स खरीदता है, आवर क्लाइंट मेक्स इंडस्ट्रियल गुड्स, यूँ कि वो आके खरीदेगी वैसा, तो बड़ा कस्टमर है, उसने परचेस ओरडर दिया मार्केटिंग को, कि हमको यह समान चाहिए, इतने दिन में चाहिए, मतलब, आप 15 दिन में दे देना, किते दे देना, 15 दिन में दे देना, तो मार्केटिंग के पास परचेस ओर आगिया, that is step number one, क्या मार्केटिंग वाला तुरंट उसको okay कर देगा, क्या, मार्केटिंग तुरंट ऊके नहीं करेगा, वो पहले verify करेगा, कि are we able to deliver the desired stock in 15 days or not, तो मार्केटिंग बोलेगा, sir please wait, let me check, अब मार्केटिंग चेक करेगा, किसके साथ, पहले तो वो वेराउस से बात करेगा, step number two, step number two, वो वेराउस से बात करेगा, कि आप लोग के पास ये stock पढ़ा हुआ है क्या, जो मांग रहा है वो, मार्केटिंग वाला, वेराउस को बोला है, do you have that stock quantity जो लोग डिमांड कर रहे हैं, तो वेराउस जवाब देगा, वेराउस ने जवाब दिया, बलन नहीं नहीं है, और है भी तो बहुत थोड़ा से, उतना से नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो वेराउस ने अपना response दे दिया, अब जब वेराउस मना कर दिया, तो किस से बात करेगा, फैक्टरी, तो थर्ड स्टेप देखो, थर्ड स्टेप देखो, कहां जा रहे हैं, फैक्टरी की तरफ, फैक्टरी से पूछ रहा है, कि क्या आप लोग बना के देप आओगे कहां 15 दिन के अंदर, क्योंकि क्लाइंट कितर दिन में मांग रहा है, 15 दिन, तो आप लोग 15 दिन में देप आओगे बना के, तो फैक्टरी वाला जवाब देगा, येस, हम लोग साथ दिन में बना देए, कितना दिन में? साथ दिन में, आपके पास ट्रांस्पोर्ट का टाइम भी रहेगा, ठीक है, तो जब फैक्टरी ओक्य कर देता है, कि येस हो सकता है, तब जाके मार्केटिंग इस कन्वेंस कि येस विल बी एबल टू फुल्फिल दा कस्टमर्स ओर्डर, तब जाके मार्केट करता है, आपके और यहां से ये था । काम, कि कस्टमर का पर्चेस ओर्डर आया है, उसको कार दिया, ठेक है, पर ये पहला काम करने करने में कितने स्टेप्स लगे है, चाह, यह चार स्टेप्स में हो क्या रहा था? The Marketing Department was checking the availability of stock. The Marketing Department was? Checking the availability of stock before confirming the customer. इसी को कहते हैं, internal control. क्या कहते हैं? तो यह पहला, मैं लिखा दूँगा. यह पहला internal control है. First, you should check the availability of stock एंड देन कंफरम दा कस्टमर जर सफ़स्ट कंट्रोल क्लिर रही है यह ओगया खतम इमें लिखा दूंगा तुमको चैन्दा नहीं है अब देखो नेक्स्ट हम लोग जब कंफर्म कर दिये कस्टमर को कि भई आपको माल दे देंगे तो उससे एडवांस पैसा लेंगे कि ने लेंगे क्योंकि उसके हिसाब से कोई समान बना कि उसको दिया जा रहा है कलको वह नहीं लिया तो हम लोग तो समान बिकार हो गया तो से एडवांस अब एक नया चीज चिखो एकाउंस डिपार्टमेंट का काम क्या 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 होता है ठेक है मैं तुम लोग सब सब पूछ रहा हूं कौन बोल पाएगा कुछ भी बोल सकते हैं मतलब मैंनी पॉइंट से हाथ उठाओ बोलो एक पॉइंट सब को पता है अकाउंस बनाता है आजक्शन रिकॉड करता है सेमी तो हुआ है ठीक है टैक्जेशन कोई बोला इदम सही अकाउंस डिपार्टमेंट पूरा टैक्स का काम हैंडल करता है जो अपने आप में एक समुंदर है ठीक है बेंकर काम है टैक्स में टैक्स का इतना रिटर्न फाइलिंग है कोई नहीं वो तो फिनांस करता है प्रोक्यॉर्मेंट इंडिप्लॉइमेंट और फंड्स दन भाइ फिनांस अलेस यॉर फिनांस अन अकाउंस इंटीग्रेटेड एकांट्स का वो रोल नहीं है एनिधिंग एल्साथ लो गोला है तुम सही जा रहे है थोड़ा और बेटर बोल क तो इस अच्छ भूटर के साथ हो गया फाइनांस का यू और टेलिग मी फाइनांस फंक्शन्स फाइनांस फंक्शन अलग है यह मैं जस्किंग अकांटिंग फंक्षन कैश फ्लो कैश लो जो बोल रहे हो कि कैश कहां से आएगा कैश कहां जाएगा डेपलोइमेंट ओफ फंड्स और प्रोक्यॉर्मेंट ओप फंड्स वह बोल चुका उलड़का ओलड़ी वह फिनैस का काम है कि आजसी नहीं मैं बता देता हूं एक बहुत बैसिक काम बहुत ही बेसिक पर बहुत जरूरी है में है रिशिट्स और पेमेंड जिटना भी रिशिट्स आना है वह पैसा इनको आएगा जो भी पेमेंट करना है वह यहीं करेंगा अब देखो कस्टमर अडवांस का पैसा मार्केटिंग को देगा कस्टमर जाकि अकाउंट्स पर बाप करने वाला नहीं है कस्टमर अडवांस का पैसा मार्केटिंग उसको कहां पहुंचाएगा अकाउंसके पास ठेक है नीचे आजाओ देखो step number five क्या दिखर है कस्टमर पेज एडवांस ओविस्टी कस्टमर जैसा कि यहां तुमको दिखर है कस्टमर डायरेक्टि अकाउंस को आके नहीं देता कस्टमर पैसा मार्केटिंग की थुरूप उचाता है ठीक है या फिर अगर आर्टीजी इस ओर रहे मतब नेट रैंकिंग अगर हो रहे है इलेक्ट्रोनिक फंट्रांसर हो रहे है तो वह अकाउंट डिपार्टमेंट ही है और बोलता है कि यहां यहां इस अकाउंट में आपको पैसा डालना है तो कस्टमर पेज एडवांस धार इस फिफ्थ स्टेप ठ अचा बिना अडवांस लिए आपको कस्टंबर का ओर्डर प्रॉसेस नहीं करना चीए फर्दर में अडवांस देना चाहिए ना जोटिशन इंटनल कर्ड रचंड अइंटनल कंट्रोल ठेक है नेक्स्ट अभी यहां पर देखो इन दोनुं के बीच में इन दोनों ग्रीन ब क्ですね Dispatch करने का काम नहीं होगा तो फाक्टरी ने माल बनाया और वियराउस को डे दिया जो है वों मार्केटिंग को बोलेगा वेराउस को बोलेगा मार्केटिंग 8Yo तब तुम डिलेवरी करना स्टॉक का पहले बिल बनाने दो पहले बिल बनाने दो बिल मने इन्वाइस बिल मने पहले इन्वाइस बनाने दो नौ नेक्स्ट इन्वाइस बनाना इस डिरेक्ली कनेक्टेड विद रिस्टेट्स और पेमेंट्स who will make the invoice अच्छा यह तो तुम लोगों नीचे दिख के समझ में आई या होगा वहाँ पर कि वो अकाउंट्स वाले इन्वोइस बनाएगा मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ why is it necessary कि इन्वोइस अकाउंट्स बना है marketing खुद क्यों नहीं बना सकता है इन्वोइस जवाप चाहिए marketing खुद नहीं बना सकता है invoice क्यों हाँ क्या भाशा में बात कर रहा है अकाउंट्स simple भाशा है बोलो असे नहीं why should the invoice be always prepared by accounts not the marketing हाँ बोलो वो तो मैं भी बताया था उसके आगे क्योंकि marketing वाले फ्रॉड कर सकते हैं ना दो बातें सुनो अगर marketing वालों को याप control देदो कि invoice बना दो पैसा collect कर लो सब कुछ कर लो तो marketing वाले माल बेची निकल लेगा ठीक है accounts को पता भी नीचलेगा दूसरा invoice बनते ही तो sales के इंट्री रिकॉर्ड होगा system में who is responsible for accounting accounts department जैसे ही वो लोग अपने system से invoice generate करेंगे वैसे तुरंत उनका sales के इंट्री पास हो जाएगा वरना अगर आपने invoice का काम accounts से नहीं करा है there will be error of omission every time error of omission याद है error of omission का मतब होता है transaction has been omitted वो recording नहीं हुआ जब accounts department खुद invoice बनाएगा तो system से जैसे invoice generate होगा तुरंत sales के entry put कर लिया जाएगा समझ में रहे है या तो sales के entry immediately pass हो जाएगा या sales के entry को hold पर डाल दिया जाएगा कि एक बार रिस्क और रिवार्ड पास हो जाए फिर entry जाएगा पर हो जाएगा एक subsidiary entry create हो जाएगा सिस्टम में to avoid any error of omission तो marketing इसको बोला साथ नंबर स्टेप request invoicing करेक्ट अभी accounts वाला एक invoice बनाएगा कि चार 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 इंवाइस बनेगा चार इंवाइस किसके बनेगा एक तो marketing फूरत अकाउंस खुद रखेगा अपने पास copy नंबर एए कि कॉपी नंबर एए हाईलाइट करने का दरकार नहीं है कि कॉपी नंबर एक अकाउंस खुद रखेगा एक कॉपी के लिए एक कॉपी वेराउस के लिए एक कॉपी कस्टमर के लिए फैक्टरी को इंवाइस की जरुवत नहीं है उत हैं marketing एक ऊंस वेराउस कस्टमर तो अब आट नंबर स्टप बनाया चारल इन्वोईस और दे दिया किसको marketing को मार्वगटी एक कॉपी अपने पास रखेगा और दो काउपी किसको दिदेगा ये उसको ठीक है किसको देरेगा वेराओस को अब वेराओस क्या करेगा करें तुम देखो के वेरहाओस डिलेवरी निकालेका समान का थेकर तो वधिस टप नॉम्बर 9 है डेलियम अफ ऑफ घड़ के रिडो व्र है तो ने डीलेवरी निकाल दिया गूर्सक्रा इस स्टेप नॉम्बर 9 साथ में ट्रक के ऊपर देखो दो कॉपी भीज़ रहा है क्यों भीज़र मा बताऊंगा एक कॉपी वो कस्टमर के बाँ जाएगा और किस्टमर को देदेगा सरी आप रखो एक कॉपी आप रखो आपका रेकॉड कस्टमर को भी तो इन्वाइश चीए और दूसरी कॉपी पे कस्टमर को बोलेगा कि आप लोग अपना स्टैंप एंस सील कर दो सिगनेचर कर दो तक कि प्रूफ रहे कि हमने आपको माल डिलिवरी किया है एक प्रूफ यह ने डिलिवरी इन वैसे कॉंड़िज इन वोइस सब्सेजाज़ कॉड़िवरी जनरली डिलेवरी का इससे भी बड़िया एक प्रूफ होता है उसका नाम होता है जी आर अन गुड्स रिसीवड नोट पर कोई भी कस्टमर आपको तुरंद जी आरेन नहीं देगा वो जी आरेन एक सब्ता बात देगा जैसे माल लो ट्रक गया कस्टमर क्या माल लाल के आया थेक है तो भई कस्टमर तो माल गीनेगा माल की क्वालिटी चेक करेगा सब कुछ ओक्य होगा कोई डिफेक्टिव नहीं होगा कोई रिटरंस नहीं करना है तब जाके वो जी आरेन बनाके देगा तो वी कांट वेट फॉर दाट नो तो वी नीड़ेट प्रूफ आप दिलिवरी तो एक नॉलेज़ इन वाइस जान इमेडियेट प्रूफ आप डिलिवरी क्या आपको मा प्रटिंग वाला कस्टमरक डिफेलेक्टे का दीवालेग व्हुमेंग प्लीज फेद बालेशंस अमांट मेरे को लगा कि ऐसा चीज है जो बार-बार स्टूरेंट को चाहिए तो इसको बैटा देखी बुक में डाल दो लास्ट पेज में क्योंकि वो कभी भूलेगा नहीं तुरंट पल्टा देख लिए हो हाँ ये इंटरनल कंट्रोल है ठीक है तो इसलिए इसको बुक में डाल दिय सब्सक्राइब करेंगे खाली जगह दिख रहाए तो यहीं पर नोट डाउन करेंगे ताकि तुम यहीं पर तुरंट बार-बार-बार-बार रफर कर सको ठीक है मिरा बात को सुनना प्लीस ठीक है एक चीज सुनो आज जो अपनी पहली ग्लास थी अपने कम से कम तीन कॉंसे सब्सक्राइब तो पड़े ना कि फर्स सेकेंड थर एक नया चीज तो सीखने को मिला ना फाल्तु का कोई इधर उदर का कितना बात वो तो हो गया इंट्रों इंट्रों क्या थोड़ा से होता है और और अजिट सब्सक्राइब का चीज समझा दिया और यह होता है अब तो आज तीचीश पर आज है नहीं तो कवर कैसे हो आगे कैसे बरेंगे असली मत्रब फाइदा तब होता है जब आम लोग टेकनीकल चीज सीख के जाते हैं चीज आइं ठीक है इस और टेकनीकल थेंग्स कि एक नया चीज सीख गे आज समझ में आगे वाँद है इंटरनल गंट ऐसे धीरे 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 देखो के class by class it will go on adding up और एक अच्छा खासा content cover होगा ठीक है नवेंबर 19 में paper बहुत तफ आया था ठीक है नवेंबर 19 जो paper हुआ था it was very tough but जो अपना coverage था वो जवर्दस था दो चार माग का खाली out of syllabus वो डाले थे वह out of syllabus ही था अच्छी जो डाले थे बात बाकी पूरा पढ़ाएवे coverage में से एकदम था पिछले बैस में मैंने वह paper discuss किया था तुम्हारे बैस में जब मौका पढ़ेगा अल्डिसकस दाट जब अपना syllabus काफी तो देखो coverage अगर अच्छी नहीं करोगे ना तो पेपर नहीं फसेगा पुराने पेपर बंद हो गया है दो अजार अठारा में इन्होंने syllabus चेंज कर दिया था ओडिट का तुम्हारे पहले वाले जो मतलब एक-दो साल पहले की जो इंटर के शुनर से उनका तुम लोग और तुम लोग और एक्दम अलग है तुम अगर इसको अभी से सीरियस होके पुरा फोकस नहीं करोगे तुम सोचोगे कि नहीं थ्योरी का क्लास से तो मस्ती करने आ रहे हैं तुम गलत सोचोगे इससे नुक्सान होगा ठीक है तुमको आज भली तकलीफ हो जाएंगे कि जब घर पे तुम रहोगे तब तुमको एदम कंफटेबल होना चाहिए यार वह पढ़ाया था पढ़के मेरे को पुरा याद आ रहा है बुक से कॉपी से आम कॉंफिडेंट मैं एक्जाम के लिए प्रिपैर कर सकता हूं में को टेंशन नहीं है वह वक्त सबस को बखोर कन फर्मिंग दा कस्टमर यह पहला सी अपने यह ठीक है तम सब को सेकेंड दिमांड एवांस पेमेंट फॉम्ट फॉम्ट प्रॉम्ट खाइक है बिफोर प्रॉससिंग फर्दर थे कि थर्स्टेप फॉर्परेश इन्वोइस एकांस तो तो देर इस नो एर अर की पास हो जाएगा और मार्केटिंग चोरी नहीं कर भाएगा फोर वेनेवर यू डेलिवर गुड्स टू कस्टमर यू शुड आलवेस टेक है ब्लू कलर है प्रूफ आफ डेलेवरी ठेक है प्रूफ डेलेवरी अची तब हम उससे बैलेंस पैसा मांग सकते हैं तो आपको सब्सक्राइब करें इंटर्नल कांट्रोल्स नमबर वन ठीक है लाज में शिदर से मेरी साइड से पर दिख रहा है देख तो बोड़ पर एक बाद ठीक है अभी क्लियर एक दम पॉइंट नमबर वन क्या लिखा है मैंने रिडेबल उदर कॉर्णर में रिडेबल है दम ठीक है चेक स्टॉक अवेलिबिलिटी बिफोर कंफर्मिंग पी ओ पी ओ का फुल फॉल अर यह सब लिखने की जरवत नहीं सब स्टैंडड़ है बॉस सब को मालूम है अब अकाउंस को भी किया तुम पूरा लिखो के के ACCOU NTS, you know A, Y, Obliq is accounts, ठेक है आजी कान अल्रिश्ट्स एंपेमेंट अंडूर्ट्स अए पायमिंट्स इस फर्ड कंप आप इन अडवांस पेमेंट अच्छा अगर कस्तमर बहुत पुरान है हमारे जान पिचान का है मतलब अच्छा आद्मीं है मतलब हमेशा पेमेंड किया तो तो एडवांस जरूरी नहीं है फिर छोड़ सकते हैं तो यह भी तो है अरे कस्टमर टू कस्टमर आपका पॉलिसी डिफरेंट नहीं हो सकता है हो सकता है ना अगर इट सब वेरी ओल्ड कस्टमर गुड रिलेशन्स हमेशा पेमें टाइम पर होता है तो फिटी है बिना अडव है आपका पॉलिस क्यों आपका इपंपर आप्राइम धिक टायव कर दो पॉलिसी डिलेशन लाव कर अग्यार आपका राव उद्मान लाव ख्वा है लिलेशन लाव अवरीशन लाव यह ब्रश्स अवाब कर दो अंब्रगा इपक ग्म तो यह हम लोगों ने पांच इंटरनल कंट्रोल्स तो नोट डाउन करके लिख लिया कि यह है पांच इंटरनल कंट्रोल्स अभी मैं एक छोटा सा चीज लास्ट दो मिनिट और समझाने वाला हूं सुन लो कि सब को लिख लो फिर हम बात करेगा कि अब लिख लो कि सबांगे लिख लिया पीशे बहुत करें अभी आप सुनना प्लीज हा तो सर है दो तरके गंट्रोल्स होते हैं मैं पढ़ा दूँगा फिर मैं सवाल पूछुंगा दो तरके कंट्रोल जोते हैं एक ओता है ओपरेशनल कंट्रोल मत्तब इंटरल के अंदर ही बोल रहा हूं internal controls, so internal controls are of two types, operational controls, second financial controls, operational controls का मक्सद होता है कि operations एक दम मक्खन की तरह smooth चल रहा है, उसमें कोई जमेला नहीं आएगा, that's operational controls, financial controls is related with money accounts, that is called financial control, पांच एक्जाम्पल हैं, हम लोग पांचों पढ़ेंगे और हम तै करेंगे कि वो OC है कि FC है, समझ गया बात को, उपर करें वहाँ, check stock availability before confirming the customer, पैसा से जुड़ा है कि smooth operation, तो answer is, सोच पा रहे हो, ठीक है नहीं इदर, सामने फिर नहीं बेंच, बई क्या ना मिश्व गया, सही है तो, सेकेंड, अब सेकेंड तो easy है, बहुत easy है, all, risks and payments, accounts अमालेगा, पैसा, financial control, लेखो, पैसा या accounts, money या accounts, ये दो आते ही, तुमारे दिमाग में क्या आना चाहिए, financial control, obtain advanced payment, पैसा बोल रहे हैं, फिर से advanced payment मतलब पैसा आना चाहिए, financial control, चौथा, invoices, मैं बोलूँगा, invoices should be, नहीं, नहीं, मेरों को बोलने हैं तो, invoices should be obtained by, should be prepared by accounts, वाई, ताकि there is no error of omission, ताकि वो लोग entry pass करना भूल, नहीं जाएं, entry कहां पास होता है, accounts, तो account से जुड़ावा, control मतलब, financial control, अरे, पैसे से या account से जुड़ावा, जो control है, वो क्या है, FC है, जबी भी customer को माल delivery हो, there has to be a proof, OC, अच्छा, जब तुम यह समझ चुके हो, कि क्या OC है और क्या FC है, मैं simple पैचान बता रहा हूँ, whenever a control is related to money or accounts, it's FC, otherwise it's OC, now I have a question for all of you, as the auditor of the company, as the auditor of the company, what matters more to me, OC की FC, पैसे करेक्ट है, बाजु में लिखते हैं, एक लाइन लाश्ट, financial controls matter more to the auditor than operational controls अगर financial controls अच्छे हैं, तो mistake का chance कम है, तो हमको तो mistake ही ढूढने आया हैं ना, हम कोई आपका smoothness of operation चेक करने तो आया नहीं है, हम क्या चेक करने आया है, financial statement, कि वही MMS तो नहीं है, mistake तो नहीं है, तो financial control अगर बढ़िया है, तो MMS की chances रिक्दम कम है, we stop our discussion over here, we have completed three concepts today, first, second and fourth, ठेक है, so in the next class, this batch, we will be discussing third, fifth, sixth onwards and chapter one, okay, stop करता हूँ मैं, लिकना होगा है सबका, ठेक है, stop करते हैं, आपार, माि बढ़ियाह स्बक्राथ, अज्द